Very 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 important, ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। Right issue पहले हम इसका अभी तक हमने किया ही नहीं है, उसके बाद लास्ट रहता है डाइल्यूटेड, खत्म चैप्टर। तो पहले हमें क्या सीखना पड़ेगा, हमने क्या देख लिया, simple issue, different class, bonus देख लिया, बायबैक भी देख लिया। अब कौन सा है, Right issue. हर किताब में इसका करने का तरीका अलग अलग है, लेकिन मैंने इसका कॉन्सेप्ट अपने हिसाब से ही डेवलप कर लिया है कि भाई ऐसे ऐसे होगा तो इस तरीके से हमें करने वाले हैं। एग्जाम्पल, प्रॉफिट एक लाख, एक चार को पचास हजार और इस दिन मार्केट वैल्यू सपोज तीस का है, इस दिन मार्केट वैल्यू कितने का है, तीस का। Right issue तीस नौ दो हजार बाईस कितने का, one share for every every four और ऑफर बीस रुपए का। सर अब सबसे पहले ना Right issue समझ लेंगे। वैसे मैंने जो हमारा चैप्टर है ना शेयर कैपिटल वाला, Right issue उसमें बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। अब Right issue क्या होता है, राइट का मतलब अधिकार, ध्यान से देखिएगा। दो हज़ार दस में एक कंपनी बना एक्स वाई जेड, और इस कंपनी के खूब सारे शेयर होल्डर हैं, तो इस कंपनी का ऑनर भी कौन होगा, यही शेयर होल्डर होगा। यही सीखा है हमने कि कंपनी का ऑनर कौन होता है, शेयर होल्डर है। कंपनी ने इन सभी को उस टाइम पे इशू किए थे क्या सर, इशू किए थे शेयर, और सबसे पहली बार इनको शेयर इशू किया गया था जिसको हम बोल देते हैं आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफर। इसके बाद दो हज़ार तेईस के अंदर कंपनी ने डिसाइड किया कि हमें और पैसा इंतजाम करना चाहिए और शेयर इशू कर देना चाहिए। लेकिन भाई साहब शेयर इशू अगर मैंने डायरेक्ट पब्लिक को कर दिया तो ये नाराज हो जाएंगे, बोलेंगे मालिक हमें, हमसे तो पूछ लो, हम क्या पता खरीद ले। तो विदाउट मालिक के परमिशन से नहीं पूछा जाएगा। तो पहले कंपनी इनसे पूछेगी कि भैया आपका मार्केट प्राइस, क्योंकि आप मालिक हो, मार्केट में तीस रुपए का शेयर चल रहा है, आपके पास अधिकार दिया जा रहा है कि बीस रुपए में आप इस कंपनी के शेयर को खरीद लो।
तो इसके पास पहले राइट गया इस शेयर्स को खरीदने का। किसके पास राइट गया? एग्जिस्टिंग शेयर्स होल्डर के पास। कितने का खरीद लो? हमेशा सस्ता मिलेगा, ऐसा नहीं बोलूँगा भाई पैंतीस का खरीद लो तो भगा देंगे भाई पैंतीस का बेच ले, वैसे तीस का मेरे पास पड़ा हुआ है। तो हमेशा कितने का मिलेगा उसको? जितना मार्केट प्राइस चल रहा होगा उससे सस्ते से। अब इसने ही मना कर दिया नहीं हम नहीं लेंगे शेयर्स। अब ये शेयर्स जाएगा किसके पास? पब्लिक के पास। इसको बोलते हैं एफपीओ, फर्दर पब्लिक ऑफर। तो हमेशा याद रखना जब कभी भी एफपीओ आता है तो वो शेयर बेकारी घटिया ही शेयर होता है, क्योंकि जो पहले से एग्जिस्टिंग में शेयर होल्डर है वही नहीं लेना चाह रहे इस शेयर्स को, उसके बाद जो बचेगा वो, इसका मतलब समझ लो ये लेने को तैयार नहीं है, इसका मतलब कुछ ना कुछ कंपनी में गड़बड़ी चल रही होगी, इससे सोच रहा है पैसे नहीं फंसाएँगे, तो इसने किसको दे दिया? पब्लिक। तो पब्लिक को जब एफपीओ इशू किया जाता है, किसने एफपीओ इशू किया था? अभी एलआईसी भी लेके आई थी एफपीओ, नहीं चला, बर्बाद। तो बहुत सारी कंपनी एफपीओ लेके आती है, तो Right issue इसको दिया जाता है। तो हमारा कॉन्सेप्ट एफपीओ नहीं है, हमारा कॉन्सेप्ट क्या है? Right issue. यानी सर Right issue के अंदर क्या होते हैं? दो प्राइस हो जाते हैं। एक तो पहले से प्राइस चल रहा है तीस रुपए और मैंने किसने ऑफर दे दिए? बीस रुपए का। और Right issue जो है वो मैंने बोला कि भाई साहब Right issue एक शेयर मिल जाएगा चार के बदले, तो नंबर ऑफ शेयर्स क्या होंगे? पचास हजार, एक शेयर मिलेगा चार के बदले, that is, ये मेरा क्वेश्चन है। क्या आपको क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन क्या है कि सर हमारे पास कुछ प्रॉफिट था और हमने कुछ पहले शेयर इशू कर रखे थे, तब मार्केट प्राइस, यहाँ पे फेस वैल्यू का कोई रोल नहीं है, मार्केट प्राइस से काम चलता है Right issue में। और जब हमने इशू किया तो उसके बाद उसको हमने Right issue कितने का दे दिया? बीस रुपए का। क्लियर? चलिए अब हम सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे पहले एक हम बेसिक वर्किंग नोट करेंगे। हम पता करेंगे हमारे शेयर्स का एक्चुअल मार्केट प्राइस क्या होगा Right issue करने के बाद। तो हम पता करने का क्या तरीका है? <coughs> नंबर ऑफ शेयर्स, कौन से वाला सर? ओल्ड वाला, इनटू में market price plus number of shares into कौन से वाला सर? Right issue वाला। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, यही सवाल आएगा एग्जाम में। Right issue वाला इनटू में मार्केट प्राइस Right issue वाला divided by number of shares. इससे हमें एक शेयर्स का वैल्यू पता लगने वाला है कि एक शेयर का प्राइस क्या है। तो हमारे क्वेश्चंस के हिसाब से देखा जाए तो पचास हजार इंटू में तीस प्लस बारह पांच सौ इंटू में बीस डिवाइडेड बाय बासठ हजार पांच सौ। समझ में आया?
टोटल नंबर कैसे? दोनों को ऐड करके नंबर ऑफ शेयर्स, तो एक प्राइस निकल के आएगा, एक वैल्यू निकल के आएगा। That is sir fifty thousand into thirty, पंद्रह लाख बारह पाँच सौ इंटू ट्वेंटी, ढाई लाख प्लस पंद्रह लाख, सत्रह लाख पचास हजार divided by six two five double zero. Sir ये आ गया अट्ठाईस रुपए। कितने आ गए? अट्ठाईस रुपए। <coughs> यानी हमारे शेयर्स का राइट इशू करने के बाद भी हमारे शेयर्स की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? अट्ठाईस रुपए का होना चाहिए। जबकि मैंने इसको दे दिया कितने में? इसका मतलब मैंने कुछ अपनी तरफ से पैसे फ्री में दे दिए इसको, आठ रुपए इसको फ्री में दे दिए। अब हमें बोनस निकालना पड़ेगा। पहले ये वाला स्टेप होगा, सेकंड स्टेप आप फाइंड करें बोनस। तो बोनस कैसे फाइंड होगा सर? अगर आपका शेयर्स का प्राइस अट्ठाईस हजार है, आपने कितने पैसे का इंतजाम किया? आप आपने पैसे का इंतजाम कितना किया? राइट इशू से कितने पैसे आए सर? राइट इशू से पैसे बारह हजार पांच सौ इंटू में बीस, दैट इज डेढ़ लाख, <coughs> ढाई लाख। ढाई लाख रुपए अगर आपने अट्ठाईस रुपए के हिसाब से इशू किए होते, ढाई लाख रुपए अगर आपने अट्ठाईस रुपए पर शेयर के हिसाब से इंतजाम किए होते, मैं आपको जवाब देना है, मैंने राइट इशू से कितने पैसे इंतजाम कर लिए? पहले ये बात समझ में आया, क्योंकि राइट इशू मैंने साढ़े बारह हजार पांच सौ था और एक शेयर मैंने दिया उसको बीस का, तो ढाई लाख रुपए का इंतजाम राइट इशू से कर लिए हमने। लेकिन अगर ये ढाई लाख करा है वो किसके हिसाब से? बीस। लेकिन यही ढाई लाख का इंतजाम अगर मैं करता अट्ठाईस रुपए के हिसाब से, तो बताओ कितने नंबर ऑफ शेयर्स मुझे इशू करने चाहिए थे? नंबर ऑफ शेयर्स, सिंपल सी बात है सर, ढाई लाख का इंतजाम करना था, अगर अट्ठाईस के हिसाब से करते डिवाइड कर दो, यानी eight nine two eight, eight nine two eight में ही काम हो जाता, ठीक है ना, एट नाइन टू एट, जबकि हमने कितने शेयर इशू कर दिए? इसका मतलब सर एक्चुअल आपने राइट इशू ये किए हैं और आपने टोटल शेयर कितने इशू कर दिए हैं? बारह हजार, तो बीच का डिफरेंस बोनस होगा सर। बोनस कुछ समझ में आया? मैं इसलिए कह रहा था ये वाला कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में दस नंबर का सवाल पूछा जा सकता है, पांच दस आठ जो भी हो आएगा जरूर।
पहले सबसे पहले हमने एक वेट प्राइस निकाल लिया, उसके बाद हम बोनस शेयर कैलकुलेट कर रहे हैं। तो Right Issue में कितना वैल्यू आया उसको डिवाइड करके नंबर निकाला, उस नंबर को कंपैरिजन किससे कर दिया हमने सर, जितना नंबर हमारा Right Issue का था और जितना नंबर होना चाहिए बीच का डिफरेंस क्या आ गया, बोनस। अब ईपीएस पूछा गया। <coughs> सर ईपीएस, इसके आगे की कहानी, marker change, profit divided by sir पहले पुराना शेयर इंटू बारह बटे में प्लस बोनस शेयर पता चल गया, इसको भी क्या करें बारह बटे में, क्योंकि बोनस शेयर का नेचर क्या होता है, जिस दिन ओरिजिनल था उसी दिन से एंड तक लेंगे, यही होता है ना। तो बारह बटे में बारह। Right Issue कब इशू किया भाई, Right Issue चेक करो, डेट चेक करो, डेट चेक करो, डेट मिल गया। और Right Issue कितने हैं, ये वाले Right Issue माने जाएंगे आपके, ना कि आपके ये वाले माने जाएंगे। अब Right Issue कितने, छह महीने के लिए, eight nine two eight into six by twelve. थोड़ा इसको इधर लेके आ जाते हैं, सॉल्व करके बता दीजिए फटाफट से। हाँ ये पांच तिरपन पांच सौ बहत्तर रहेगा, नवासी सौ अट्ठाईस डिवाइड टू प्लस पैंतीस सौ बहत्तर प्लस पचास हजार, डिवाइड जो हो रहा है वो हो रहा है अट्ठावन और एक लाख। डन, क्लियर। तो सर अगर ये बात समझ में आ गई है, इसी के बेस पे ये सवाल है। कल नहीं, अभी तो डाइल्यूटेड भी करके खत्म करेंगे इसको। सर बारह डिवाइडेड बाय साठ होगा, पता नहीं क्या बोला, साथ के साथ चलता रहेगा आपका, because of क्योंकि, क्योंकि ईपीएस वगैरह देखो सारे एएस खत्म करूंगा। एक देखो दो चैप्टर मेरे हिसाब से पेंडिंग है, एक वैल्यू एडेड शेयर्स और sorry value added financial statement, और एक लास्ट का जो थ्योरी का चैप्टर है सीएसआर वाला, वो, वो दो चैप्टर पेंडिंग। इसके बाद एएस के अंदर दो एएस पेंडिंग है, एक सत्रह और एक उन्नीस, वो भी एक दिन में निपट जाएगा। सत्रह और उन्नीस जो है प्योरली थ्योरेटिकल है, ये पूरा प्रैक्टिकल, अभी तक देख रहे हो इसमें से थ्योरी नहीं आएगा, प्रैक्टिकल ही आएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल सकते हो, करें क्या कहता है सर? नेट प्रॉफिट 21-22 का, ओहो दो साल का profit, number of shares outstanding prior right issue, तो number of shares right issue करने से पहले कितने हैं? <coughs> पांच lakh. Right issue one new share for every five, तो Right issue number कौन बताएगा? One for every five into one divided by five, यानी Right issue के नंबर कितने निकल के आए? यहां तक सबको सारी बातें समझ में आ रही है। कहता है आउटस्टैंडिंग Right issue प्राइस पंद्रह, बोला गया भैया मैं तुझे दूंगा at the rate market price कितने का दे दूंगा मैं तुझे? पंद्रह, मैं तुझे पंद्रह में दे दूंगा। लास्ट डेट बोला भैया इस दिन तक तू खरीद लियो नहीं तो तेरे को नहीं मिलेगा। Fair value equity immediately the prior right issue, यानी Right issue करने से पहले मार्केट प्राइस कितने का था? समझ पा रहे हो? कंप्यूट बेसिक ईपीएस इक्कीस बाईस का एंड एडजस्टेड ईपीएस बाईस तेईस का, ठीक है, यानी एक एडजस्टेड होगा एक विदाउट एडजस्टेड होगा। अगर मैं विदाउट एडजस्टेड की बात करूं तो बोनस वोनस का कोई एडजस्टमेंट ना लो, जैसे बेसिक सीखा है वो होगा विदाउट एडजस्टेड, एडजस्टेड में बोनस वोनस ले लेंगे। सर अब आ जाते हैं। <clears throat> सबसे पहले जब Right issue हो जाता है तो पहला स्टेप क्या था, हमें एक वैल्यू निकालना पड़ेगा एक शेयर का, ठीक है। वैल्यू पर शेयर कैसे निकालेंगे? नए वाले शेयर का प्राइस नए मार्केट प्राइस से इनटू में plus right issue into market price into में डिवाइडेड बाय पचास और दस साठ। बताइए क्या वैल्यू आया, क्या वैल्यू आया? <coughs> वो आ जाएगा दस हजार पंद्रह लाख, पचास हजार इंटू इक्कीस, हाँ दस लाख पचास हजार, और ये कितना आ रहा है डेढ़ लाख है ना, बारह लाख डिवाइडेड बाय सर बीस रुपए, बीस रुपए। अब हमें निकालना पड़ेगा बोनस कितना इंक्लूडेड है। तो हमारा <coughs> अगर बीस रुपए के हिसाब से पैसे का इंतजाम करते तो Right issue का अमाउंट क्या था, Right issue amount क्या था हमारा, पहले ये पता करो। तो सर ये था हमारा दस हजार इंटू में that is डेढ़ लाख। डेढ़ लाख रुपए अगर हमें इंतजाम करना पड़ता बीस रुपए से तो कितने नंबर होते, नंबर ऑफ शेयर्स कौन बताएगा बताओ। डेढ़ लाख इंतजाम करना है किसके हिसाब से, कितने आएंगे, सेवेंटी फाइव। यानी हमारे सर राइट इशू एक्चुअल पिछहत्तर सौ होने चाहिए, जबकि हमने यहां कितना दिखा रखा है, कहां गया कहां गया, दस। बोनस निकल जाएगा, तो बोनस क्या होगा, Right issue minus adjusted right issue, that is दस हजार। इसका मतलब सर बोनस शेयर है। यहां तक क्लियर है? चलिए आ जाइए दो हजार पहले। अब राइट इशू दो हज़ार बाईस में हुआ है, यानी बाईस तेईस के सेशन में, इक्कीस बाईस में तो नहीं हुआ था। इक्कीस बाईस में राइट इशू हुआ था क्या? लेकिन इक्कीस बाईस में बोनस इशू कंसीडर करेंगे क्या? बोनस तो करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं इक्कीस बाईस कर लूं। प्रॉफिट क्या है इक्कीस बाईस का? <coughs> नौ लाख। फॉर्मूला नहीं लिख रहा क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन कर लिए। डिवाइड किससे कर लें बताओ फटाफट फटाफट। पहले तो नंबर ऑफ शेयर्स पुराने वाला पचास हजार इंटू बारह बटे प्लस बोनस इशू पच्चीस हजार, पांच लाख है, पांच लाख है, फिर तो ये एक लाख होगा, है ना। अगर ये एक लाख होगा तो ये छह लाख होगा, और ये छह लाख होगा तो ये दो रुपए होगा। ये कैसे? फिर हमने कहीं ना कहीं डिजिट गलत ले लिया है, यहां भी होगा फिर। चलो कोई दिक्कत नहीं, वही आएगा, अमाउंट यही रहेगा। हर जगह जीरो जीरो बढ़ा दिया ना, और यहां भी जीरो बढ़ा दिया। क्लियर? कोई फर्क नहीं पड़ा है, क्लियर है ना? हर जगह जीरो का इंपैक्ट आ गया। तो पांच लाख और ये आ जाएगा सर पच्चीस हजार, सब जगह जीरो बढ़ा दिया और इधर भी बढ़ा दिया। क्लियर? पच्चीस हजार ये कितने होंगे? ये भी बारह बटे बारह निकालिए, नौ लाख डिवाइड पांच लाख पच्चीस हजार करिए डिवाइड, ये एडजस्टेड वाला है। नौ लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख पच्चीस हजार, सर ये आ गया one point seven one, one point, ये आफ्टर एडजस्टेड है, विदाउट एडजस्टेड में बोनस वाला मत लो। एक बोला है इसने क्या, ईपीएस ये वाला निकाल दो सिंपल, और एक एडजस्टेड ईपीएस निकालो। तो एडजस्टेड वाला ये निकाला है क्योंकि हमने बोनस को एडजस्टमेंट मारा है। विदाउट एडजस्टेड में बोनस हटा दो तो क्या होगा, नौ लाख डिवाइडेड बाय ओनली पांच लाख, तो आपका आ गया वन पॉइंट एट, जो कि यहां दे रखा है। मैं यहीं कर देता हूं, नौ लाख डिवाइडेड बाय पांच lakh is equal to one point eight, खत्म कहानी, समझे। अगला कहता है कौन से साल का, दो हजार बाईस तेईस का, दो हजार बाईस और दो हजार तेईस का। Sir profit EPS, sir profit कितना था, अठारह लाख डिवाइडेड बाय पांच लाख, वो तो शुरू से ही है, प्लस पच्चीस हजार वो भी शुरू से ही है, प्लस राइट इशू भी इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगा क्योंकि राइट इशू इसी साल इशू किया गया है। सर राइट इशू कितने थे, पिछहत्तर हजार इंटू कितने महीने के लिए ये चेक करना होगा। सर किस दिन राइट इशू किया गया, किस दिन राइट इशू किया गया, तारीख चेक कर लो, एक जून, नहीं ये तो एक जून, एक जून का मतलब जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने महीने, दस, कितने महीने, ठीक है। चलिए <coughs> पांच लाख पच्चीस, पांच लाख ये प्लस पच्चीस हजार, दूसरा बता दीजिए फटाफट, एक ही पूछा है आपसे, बाकी तो मैं ही कर रहा हूं। कितने, बासठ पांच सौ, टोटल करके ईपीएस फटाफट, पांच लाख बता दें अब, थ्री पॉइंट जीरो सिक्स का आंसर क्लियर। आपके किताब के सारे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम थे ये आपके बुक के, ठीक है। Last concept that is diluted. मैंने स्टार्टिंग जब किया था ना ये चैप्टर, तो हमने कहा था कि सर दो टाइप के शेयर होंगे, बेसिक, हमने बेसिक वाला डन कर लिया।
क्लियर है? कोई दिक्कत? डायल्यूटेड करा दे या अगली क्लास में कराएं, क्योंकि थोड़ा न्यू टॉपिक है, मे भी हो सकता है कि मैसअप हो जाएगा। चलो, लेकिन टेन ईयर के सवाल तो देख ही सकते हैं। साहब टेन ईयर कहाँ है? पता नहीं है भी या नहीं है। है तो कौन सा चैप्टर था? as 20। खुल जाओ भाई, आप मुझे बताते जाइएगा क्या सवाल होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि मैं टाइम देखो कुछ प्रैक्टिस के लिए भी क्वेश्चन चाहिए, हाँ आंसर भी है। पहला क्वेश्चन, बैलेंस एक अप्रैल को इकतीस मई को बाय बैक हो गया share, calculate weighted average shares हो जाएगा। इसमें दो मेथड कर रखे हैं, ऑल्टरनेटिव वाला मैं ये वाला करना, जो मैंने सिखाया वही करना, क्योंकि मैं किताब के अंदर दो तीन मेथड डाल देता हूँ टेन ईयर के अंदर, भाई जिसको जैसा समझ में आए वैसा कर ले, लेकिन मैं जो हिसाब से करवा रहा हूँ आप वो फॉलो करते रहिए, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टू में भी क्या पूछा गया है, वेटेड एवरेज नंबर, बस फर्क इतना है, यहाँ पे अठारह सौ शेयर, छह सौ शेयर, दस, यहाँ पे पेड अप कितना है पांच, पता ही है कैसे करना है। <coughs> थ्री में क्या पूछा गया है, बेसिक अर्निंग इक्विटी शेयर, एक अक्टूबर को दो इक्विटी शेयर क्या कर दिया गया, ईच आउटस्टैंडिंग, कहता है बोनस इशू कर दिया गया है two equity share for each, हर एक के बदले दो, तो बोनस इक्विटी के हिसाब से निकाल लोगे, होगा या नहीं होगा? हो जाएगा। बोनस के लिए क्या आप डेट को कंसीडर करोगे? नहीं करोगे। अरे दो कॉन्सेप्ट तो रही गए, एमलगमेशन, मर्जर, और चलो अगली क्लास में कर लेंगे। और भी बेसिक वाले में दो कॉन्सेप्ट रह गए, amalgamation nature of purchase, amalgamation nature of merger, अभी याद आया मेरे को, बाकी आपके सिलेबस में है नहीं लेकिन फिर भी कर लेंगे। फोर्थ, प्रॉफिट प्रॉफिट दो साल का, number of share, right issue, last date, exercise date, सब कुछ गिवन है, हो जाएगा। सर फाइव वाला अभी नहीं कराया, लास्ट क्वेश्चन फाइव है, फाइव के बाद टेन ईयर का हो जाएगा। तो होमवर्क में कितने क्वेश्चन है सर? चार क्वेश्चन टेन ईयर के आपको कर लेना है सीधा सीधा। क्लियर? किसी को कोई डाउट?